गुरुवार 18 जनवरी 2024, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास रजब छह, अयन उत्तरायण ऋतु शिशिर, मास पौष पक्ष शुक्ल।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि अष्टमी जया संज्ञक तिथि रात्रि आठ पैंतालीस तक, तदनंतर नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि है। अष्टमी तिथि में नाचना गाना, गीत संगीत, मनोरंजन के कार्य, रत्न परीक्षण, अलंकार, विवाह प्रतिष्ठा व वास्तुकर्म आदि सभी कार्य शुभ सिद्ध होते हैं। नवमी तिथि में शुभ व मांगलिक कार्य वर्जित कहे गए हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र अश्विनी क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र अंतरा दो अठावन तक, तदनंतर भरणी उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। अश्विनी नक्षत्र में यात्रा, दवा ग्रहण, अलंकार, विद्या, चित्रकारी और विवाह अंग व मांगलिक कार्य करने योग्य है।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग सिद्ध नामक नैसर्गिक शुभ योग दोपहर बाद दो सैंतालीस तक, तदनंतर साध्य नामक नैसर्गिक शुभ योग। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग सूर्योदय से रात्रि दो अट्ठावन तक, तदुपरांत रवि योग नामक दोष समूह नाशक शुभ योग है। करण भद्रा संज्ञक विष्टि नामकरण प्रातः नौ छब्बीस तक, तदंतर भव बालवादी करण क्रमशः है।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव आज दुर्गा अष्टमी, शाकंभरी देवी नवरात्र प्रारंभ, गंडमूल अंतरा दो अट्ठावन तक है।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा मेष राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल गुरुवार को दक्षिण दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक और शुभप्रद है। राहु काल मध्यमान से दोपहर बाद एक तीस से अपराह्न तीन बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त आज अश्विनी नक्षत्र में विवाह, देव प्रतिष्ठा, विपणी व्यापार आरंभ, मशीनरी प्रारंभ, वाहन क्रय करना, रामसुर प्रतिष्ठा, हल प्रवहन व सगाई रोका आदि के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः आठ चालीस तक शुभ, पूर्वाह्न ग्यारह अठारह से अपराह्न तीन पंद्रह तक क्रमशः चल लाभ व अमृत तथा शाम चार उनतालीस से सूर्यास्त तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं बारह सोलह से दोपहर बारह अट्ठावन तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम चू, चे, चो, ला, ली आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि मेष है। मेष राशि के स्वामी मंगल हैं। इनका जन्म स्वनपात से है जो प्रारंभिक अवस्था में स्वास्थ्य की दृष्टि से कुछ पीड़ाकारक रहता है। सामान्य रूप से जातक धनी, हंसमुख, सुंदर, बुद्धिमान, जनप्रिय, प्रत्येक कार्य में होशियार, परोपकारी और यशस्वी होते हैं। इनका भाग्योदय प्रारंभिक अवस्था 22 वर्ष की आयु से होना प्रारंभ हो जाता है। मेष राशि वाले जातकों को दिन बहुत प्रसन्नता का रहेगा। राज समाज में मान सम्मान में वृद्धि होगी। भौतिक सुख के साधनों में भी वृद्धि होगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने।
खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।